इंडियन प्रिमियर लीग आईपियल 2020 इस साल यूनाइटेड अरब अमीरात यूएई में खेला जाएगा। इस बात की पुष्टी बीते शुक्रवार आईपियल के चेर्मेन ब्रिजेश पट्टेल ने की आईपियल 19 सितंबर से 8 नवंबर के बीच यूएई में खेला जाए UAE बोर्ट की महस्चिव मुबाशिल उस्मानी ने इस बारे में बातचीत करते हुए कहा कि स्टेडियम में फैंस के आने पर हम अपनी सरकार को कुछ योचनाओं का प्रस्ताव देंगे और इसके भी मंजूरी लेंगे की टूर्नमेंट की मिजबानी करने के लिए किस सवाल है, हम चाहते हैं कि UAE में हमारे एशियाई प्रवासी और अमीरात के लोग भी आए और IPL देखें। UAE बोर्ट की महस्चिव ने कहा कि ऐसे बड़े इवेंट्स को देखने के लिए स्थाने काफी उत्सुख हैं। हम स्टेडियम में फैंस को लाने के लिए सरकार से छ अनुमती सहित रेस्तरा और सामाजिक दूरी तथा सुरक्षा के साथ 30 से 50 प्रतिशत लोगों के आने के अनुमती है। गौर हो कि IPL मार्च के अंत में शुरू होना था लेकिन कोरोना वारस महामारे के कारण हुए एलाग कटाउन के बाद इसे मैई तक स्थागित कर दिया गया। इसके बाद मैई में हालात अधिक खड़ाब होने के कारण इसे अनिश्चित काल के स्थागित कर दिया गया। भारत में स्थिती में अधिक सुधान ना होने और एश्या कव तीट विश्व कव 2020 रध होने के बाद अब IPL को युई में करवाने पर सहमती बनी है।